हेलो गाइस, इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो इंस्टीट्यूट के एंड से आपको ऐप मिला है प्ले स्टोर पे, व्हाट्सएप पे या कोई लिंक से, उसको आपको डाउनलोड करके कैसे इंस्टॉल करना है। सो, जो भी मीडियम से आपको ऐप मिला है वो पहले आपको डाउनलोड कर लेना है एंड इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल होने के बाद यहाँ पे देखिए आपको यूअर इंस्टीट्यूट की जगह यहाँ पे आपको आपके इंस्टीट्यूट का नाम दिखेगा एंड यहाँ पे इंस्टीट्यूट का कंटेंट और वेबसाइट उनका यहाँ पे आपको डिस्प्ले होगा। सो लेक्चर्स प्ले करने के लिए आपको गो टू लेक्चर्स पे क्लिक करना है। एक प्रॉम्प्ट आएगा अलाउ डोंट अलाउ का, सो इसमें आपको अलाउ करना है। एक इंस्ट्रक्शन इमेज इसमें आ गया, इसमें लिखा है on the next screen follow the below steps to select the documents folder. So file manager का स्क्रीन ओपन होगा जहाँ पे आपको ये इमेज में दिखा है जैसे डॉक्यूमेंट्स फोल्डर आपको सिलेक्ट करना है। सो मैं आपको भी दिखाता हूँ, वो ओके करना है। ये देखिए फाइल मैनेजर ओपन हो गया मेरे फ़ोन में एंड यहाँ आप देखिए बाय डिफ़ॉल्ट ये डॉक्यूमेंट्स फोल्डर ओपन हुआ है। आपके स्क्रीन पे कुछ इस वे से ओपन होगा, ठीक है। एंड यहाँ पे आपको सर्च करना है डॉक्यूमेंट्स फोल्डर के लिए, यहाँ पे आपको ढूंढना है। सो मेरे पीसी फ़ोन में देखिए ये मेरा डॉक्यूमेंट्स फोल्डर है। अगर आपके फ़ोन पे डॉक्यूमेंट्स फोल्डर नहीं मिलता है तो आपको क्रिएट न्यू फोल्डर पे जाके एक फोल्डर बना लेना है विथ नेम डॉक्यूमेंट्स। अगर आप डॉक्यूमेंट्स के अलावा कोई और फोल्डर के अंदर जाके इसको एक्सेस देते हैं सो ऐप वर्क नहीं करेगा। सो आपको डॉक्यूमेंट्स फोल्डर में जाना है एंड नीचे देखिए यूज़ दिस फोल्डर लिखा है, इस पर आप क्लिक करेंगे। अगेन अलाउ आएगा, अलाउ करेंगे। <clears throat> ये सेम प्रोसेस आपको रिपीट पूछ सकता है एक बार। सो अगेन डॉक्यूमेंट्स फोल्डर पे जाके अलाउ करना है आपको। सो ये आपका ऐप का मेन स्क्रीन ओपन हो गया। आपको कोई भी जब सब्जेक्ट आपने परचेस किया है उसको इसमें ऐड करना है। सो उसके लिए आप थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, ऐड सब्जेक्ट। जो इंस्टीट्यूट से आपको की मिला है वो की यहाँ पे आप डाल देंगे। सो मैं एक मेरा डेमो की है मेरे पास, वो मैं यहाँ पे अभी एंटर कर देता हूँ। आपका की इस की से डिफरेंट रहेगा, ये बस एक डेमो की है। की मैंने एंटर कर दिया है। चेक सब्जेक्ट पे आपको क्लिक करना है एंड कंफर्म ऐड सब्जेक्ट पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप कंफर्म ऐड सब्जेक्ट करेंगे आपके फ़ोन पे एक एक्टिवेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। इस पे आप चेक की पे क्लिक कीजिए। इसमें सब कुछ डिटेल्स आपको फिल करना है, like your name, email ID, city, mobile number, get OTP करना है, ओटीपी एंटर करके चेक ओटीपी करना है एंड नीचे में जो एग्ज़ाम का मंथ्स एंड ईयर है ये भी आपको सिलेक्ट करना है। जस्ट इन केस आपका कोई कोर्स है जिसमें मंथ्स एंड ईयर नहीं रहता एग्ज़ाम का, सो आप रैंडम कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं। सो अभी मैं ये डिटेल्स फिल करके एक्टिवेट कर लेता हूँ। मैंने डिटेल्स फिल करके इसे एक्टिवेट कर लिया। नीचे देखिए मैसेज आ जाएगा आपको, कंटेंट सक्सेसफुली एक्टिवेटेड। सो आपको भी सेम प्रोसेस फॉलो करना है। अभी हमारा सब्जेक्ट ऐड हो गया है। नेक्स्ट प्रोसेस है कि हमें इसके वीडियोस डाउनलोड करना है। सो लेक्चर्स डाउनलोड करने के लिए देखिए जो लिंक आपको मिलेगा गूगल ड्राइव का जो भी है वो मैंने मेरे पीसी फ़ोन पे अभी ओपन कर लिया ऑलरेडी। आपको जहाँ पे भी ईमेल पे, व्हाट्सएप पे जो भी लिंक आता है उसको आपको ओपन कर लेना है। कुछ इस वे से आपको लेक्चर्स दिखेंगे, हो सकता है मल्टीपल फोल्डर्स में दिखे। ये बस एक डेमो है करके मैंने एक ही फोल्डर में रखा है लेक्चर्स, और इसमें देखिए कुछ क्लासेस है। सो मैं आपको एक या दो क्लासेस डाउनलोड करके दिखाऊंगा एंड वो आपको प्ले कैसे करना है वो। सो जो भी क्लास है आपका उस पर देखिए थ्री डॉट आ रहा है, उस पर क्लिक कीजिए, डाउनलोड बटन आएगा, डाउनलोड पे क्लिक कीजिए।
यहाँ पे आपको देखिए डाउनलोड प्रोग्रेस उसका दिखेगा। ये फ़ाइल डाउनलोड हो गया है, काफ़ी छोटा फ़ाइल था ये। अभी हम और एक फ़ाइल डाउनलोड करेंगे। थ्री डॉट पे क्लिक किया, डाउनलोड पे क्लिक किया। आपको यहाँ पे डाउनलोड प्रोग्रेस दिखते रहेगा, जो भी फ़ाइल आपका डाउनलोड हो रहा है वो। सो आपको वेट करना है कंप्लीट होने तक। ये डिपेंड करेगा आपके इंटरनेट स्पीड पे। ये भी फ़ाइल डाउनलोड हो गया है। सो जो भी फ़ाइल आप डाउनलोड करते हैं वो बेसिकली आपके डाउनलोड फोल्डर में जाता है फ़ाइल मैनेजर में। तो फ़ाइल मैनेजर देखिए मैंने ऑलरेडी ओपन करके रखा है। ये मैं मेरे इंटरनल स्टोरेज पे आ गया हूँ। आपको भी आपके इंटरनल स्टोरेज पे आना है, जहाँ हर फ़ोन का अलग हो सकता है, तो आपको ढूंढना है इंटरनल स्टोरेज कहाँ पे है। एंड इसमें देखिए डाउनलोड फोल्डर पे मैं आ गया। जो दो फाइल मैंने डाउनलोड की वो दो फाइल भी इस पर आ गई है। अब ये डायरेक्ट यहाँ से आप प्ले करने का ट्राई मत कीजिए, इसे यहाँ से प्ले होगा ही नहीं है। आपको इसको यहाँ से सिलेक्ट करना है, जो भी ऑप्शन सिलेक्ट करना है कहेगा, एंड then इसे कट या मूव का ऑप्शन दिखेगा आपको। सो कट या मूव करके आपको जो फोल्डर है इंटरनल स्टोरेज में डॉक्यूमेंट्स के अंदर, ये जो your institute नाम से जो फोल्डर आपका बना था, इसमें आपको वो फाइल आप रखेंगे, इसके अंदर आ जाएंगे आप। और जो भी फोल्डर यहाँ पे आपको बनाना है चैप्टर के हिसाब से या जैसे भी, उसके अंदर आप वो फाइल रख सकते हैं। अभी मैं डायरेक्ट ही वो फाइल यहाँ पे, ये जो फोल्डर एक टेम्परेरी बना है ई लर्निंग कंटेंट, इसके अंदर मैं वो रख देता हूँ। आप चाहे तो डायरेक्ट भी पेस्ट कर सकते हैं। अब ये दोनों फाइल मैंने पेस्ट कर दी है। अब वो ऐप को हम दोबारा ओपन करेंगे। ऐप को मैंने फिर से ओपन किया है क्लोज़ करके। अब देखिए गो टू लेक्चर करते हैं तो ये फोल्डर के अंदर हमने जो दो क्लासेस रखी थी वो इस पर आ गई है। बस आपको लेक्चर्स डाउनलोड करने हैं, डाउनलोड फोल्डर से डाउन डॉक्यूमेंट्स के अंदर जो आपके इंस्टीट्यूट का फोल्डर है उसमें आपको रखना है। अब जो भी फाइल पे मैं सिंगल क्लिक करूँगा, ये डायरेक्ट यहाँ पे ये डायरेक्ट यहाँ पे प्ले हो जाएगा। ये डेमो वीडियो है करके आप ये स्क्रीन ब्लैक देखेंगे, अभी आपको स्क्रीन दिखेगा नहीं, बट एक्चुअल में आपके स्क्रीन पे वीडियो प्ले हो जाएगा। बस आपको सिंगल क्लिक करना होता है। एंड इन केस अगर आपको डिलीट करना है तो लॉन्ग प्रेस कीजिए, इस पर डिलीट का भी ऑप्शन आ जाएगा। सो एक ही चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि जो भी लेक्चर्स आप डाउनलोड करेंगे, वो डाउनलोड करने के बाद जो डॉक्यूमेंट्स फोल्डर जो है इंटरनल स्टोरेज में, उसके अंदर आपके इंस्टीट्यूट का नाम का जो फोल्डर है उसके अंदर आपको यहाँ पे लेक्चर्स रखने हैं। जहाँ पे जी एल के फाइल होता है वहाँ पे आपको लेक्चर्स रखने होते हैं। एंड जो भी लेक्चर्स आप इस पर रखेंगे वो ये ऐप के अंदर आपको दिख जाएंगे। सो यही प्रोसेस फॉलो करना है आपको रिमेनिंग लेक्चर्स डाउनलोड करने के लिए। I hope ये प्रोसेस आपको समझ आया हो। Thank you.